Hey everyone, welcome back to my channel. Actor Barun Sobti पंद्रह सालों से इंडस्ट्री में है, लेकिन आज तक उन्होंने ऑन स्क्रीन Kissing सीन्स नहीं दिए हैं। हालाँकि वो स्क्रीन पर इंटीमेसी दिखा चुके हैं, अपने रोल के लिए न्यूड हुए हैं, लेकिन Kissing को लेकर उनकी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज हैं। सालों पहले उन्होंने पत्नी से ऑन स्क्रीन किस ना करने का वादा किया था। तब पश्मीना मनचंदा संग उनकी शादी हुई नहीं थी। तब से वो अपने इस वादे को निभाते हुए चले आ रहे हैं। न्यूज़ एटीन संग बातचीत में वरुण ने कहा, मैंने अभी तक किसी को ऑन स्क्रीन किस नहीं किया है। कम ही ऐसा हुआ होगा जब मैंने इसकी वजह से कोई प्रोजेक्ट ठुकराया होगा। लोग मुझे इतना पसंद करते हैं क्योंकि वो मुझे कास्ट करना चाहते हैं, इसीलिए Script में से Kissing Scene तक हटा देते हैं। शायद उन्हें लगा हो कि इस स्टोरी के लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। मुझे Script पसंद नहीं आई, इसीलिए मैंने कोई स्टोरी रिजेक्ट की होगी। कभी-कभी कहानी में रोमांस ज़रूरी होता है, तब मेकर से Kissing Scene हटाने को बोलने की वजह नहीं होती है। ऐसी सिचुएशन में मैं डेट्स का बहाना बना देता हूँ। मैं ऐसी स्टोरी को तभी चांस देता हूँ जब इतना भरोसा हो कि Kissing के बिना स्टोरी का काम चल सकता है। वरुण के करियर की बात करें तो टीवी के बाद वो ओटीटी पर छाए हुए हैं। वो सीरीज कोहरा असुर में दिखे। एक्टर को पैसे का लालच नहीं है, वो बस अच्छा काम करना चाहते हैं। वरुण को अपकमिंग प्रोजेक्ट में शो रात जवान है शामिल है। एक्टर का मानना है वो अपने काम को लेकर कॉन्फिडेंट रहते हैं क्योंकि वो मेहनत करना जानते हैं और उन्हें लगता है बिना Kissing Scene के वो बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, जिससे उनके फैंस उनसे खुश रहें। वेल दोस्तों, आपका है क्या मानना, comment बॉक्स में जरूर लिखेगा। क्या आपके फेवरेट है वरुण, comment बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।